हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel profit study में। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे ग्रुप डी नई भर्ती, जिसका नोटिफिकेशन रेलवे के अकॉर्डिंग आपका अक्टूबर से दिसंबर के बीच यहां पे आने वाला है। कितना पोस्ट पे आएगा ये अभी सटीक जानकारी किसी के पास अवेलेबल नहीं है, तो कितना पोस्ट पे आएगा अभी उसको आपको साइड में रखकर आज की इस वीडियो में जो बात करने वाले हैं कि सी सी ए का कितना कटअप जा सकता है ग्रुप डी में, इसके ऊपर आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। क्योंकि आप लोगों का बहुत क्वेरी आ रहा है यहाँ पे, हर छात्र का ही सवाल है कि सर दो हज़ार चौबीस में जो वैकेंसी आएगा ग्रुप डी का, उसमें जिन्होंने रेलवे से अप्रेंटिसशिप कर रखा है उसका कटअप कितना जा सकता है, ताकि हम हमें एक श्योरिटी मिल जाए कि हाँ इतना नंबर अगर हमारा आएगा तो हमारा ग्रुप डी में सिलेक्शन आराम से हो जाएगा। तो इससे रिलेटेड आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। ये वीडियो चाहे आप I T I candidate हैं या फिर सी सी ए कैंडिडेट है, सभी के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। इससे पहले जितने कैंडिडेट चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, सब्सक्राइब नहीं की, फटाफट करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि रेलवे से related A to Z information आप लोगों को मिलती रहे। इसके साथ साथ आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया, जरूर से ज्वाइन हो जाएगा। हर तरह का लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट कंटिन्यू आपको वहां पे देखने को मिलते रहते हैं। साथियों, अगर आप भी रेलवे के किसी एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हो तो आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए एक बेस्ट बुक लेके आए हैं, जो आपका रिलीज किया गया है किरण पब्लिकेशन की तरफ से, जो आपका सामान्य ज्ञान वन लाइनर अप्रोच करके एक बुक आती है। ठीक है, अपनी प्रिपरेशन को और मजबूत और स्ट्रांग बनाने के लिए आप इस बुक का जरूर से जरूर सहारा ले सकते हो। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि यह आपका टोटली एन सी ई आर टी पे बेस है, जिसमें आपका हर टॉपिक को कवर किया गया है और न्यूनतम लेटेस्ट पैटर्न के अनुसार आपको कवर किया गया है, जिसमें इतिहास, आज़ादी के बाद का भारत, भूगोल, संविधान एवं राज्य व्यवस्था, अर्थव्यवस्था, सामान्य विज्ञान, पर्यावरण, कृषि एवं पशुपालन, प्राथमिक स्वास्थ्य एवं शरीर क्रिया, कंप्यूटर ज्ञान। आप लोगों को पता है कि रेलवे में कंप्यूटर का भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, कला संस्कृति और नैनो टेक्नोलॉजी से बहुत सारे टॉपिक आपको इसमें रिलेट करके आपको ये जो बुक है आप लोगों के लिए यहाँ पे लॉन्च किया गया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप रेलवे का चाहे किसी भी भर्ती का तैयारी कर रहे हो, चाहे आपका ग्रुप डी हो, टेक्नीशियन हो, ए एल पी हो, आर पी एफ एस आई constable हो, एन टी पी सी हो, सभी भर्ती के लिए आप इस बुक को जरूर से जरूर प्रेफर करिएगा, ताकि आप अपने प्रिपरेशन को और कंटिन्यू बना सके। इस बुक इस बुक को बाय करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके परचेस कर सकते हो, नहीं तो आप नजदीकी बुक स्टोर पर विजिट करके इस बुक को खरीद सकते हो। तो देखिए, एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ है उससे जाने से पहले थोड़ा सा वैकेंसी के बारे में समझिए अच्छे से डिटेल से। ठीक है, आप लोगों का दो हज़ार अठारह में भर्ती आया ग्रुप डी का, ठीक है, उसके बाद जस्ट आपका अगला साल दो हज़ार उन्नीस में भर्ती आया, और वो भी कितना भर्ती आया, एक साथ आपका एक लाख तीन हजार से ज्यादा पोस्ट पर आपका वैकेंसी निकला। अब भविष्य में इतना भर्ती एक साथ देखने को मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, ये तो रेलवे ही जानता है कि एक साथ आपको इतना भर्ती आप शायद ही देखने को कभी मिल सके। ठीक है, तो वो तो बात की बात है। तो हमारा अट्ठारह में भी भैया भर्ती आया था, उन्नीस में भी भर्ती आया था। ग्रुप डी का हम बेसिकली बात कर रहे हैं, तो अट्ठारह में भी सी सी ए वाले कैंडिडेट बैठे थे एग्जाम में, उन्नीस में भी सी सी ए वाले कैंडिडेट एग्जाम में बैठे थे। अगर आप अट्ठारह वाला का सी सी ए का कटअप देखिएगा ना, तो यहाँ पे अनरिजर्व का बात करेंगे तो अनरिजर्व का जो कट ऑफ है वही आपका लगभग चालीस नंबर के आसपास बना था मैक्सिमम जोन में, ठीक है। वहीं अगर हम बात करेंगे एस सी और एस टी का बात करेंगे तो एस सी एस टी का कोई कोई जोन ऐसा था जिसमें यहाँ जो कट ऑफ है आपको यहाँ पे चालीस प्लस चला गया, चालीस प्लस कट ऑफ चला गया। अगर अट्ठारह वाला जो हम एनालिसिस वीडियो बताए थे, अगर वो आप देखे होंगे तो उसमें हर जोन का हम कवर किए थे कि पर्टिकुलर किस जोन में किस कैटेगरी में कितना कट ऑफ गया, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं उन्नीस में क्या सीन था, तो उन्नीस में जो सीन था और यहाँ पे जो अट्ठारह में था लगभग लगभग आप बोल सकते हो बराबर था। इसलिए बराबर था क्योंकि यहाँ पे एक के बाद एक नॉन स्टॉप वैकेंसी देखने को मिला, अट्ठारह में भी भर्ती आ गया और उसके बाद तुरंत आपका उन्नीस में भर्ती आया। परंतु उन्नीस के बाद से दो हज़ार चौबीस तक अभी तक कोई भी रेलवे ग्रुप डी का भर्ती का नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है। तो ही सबसे बड़ा मुद्दा बन जाता है कि आने वाला जो भर्ती है उसमें सी सी ए का कटअप कितना जा सकता है, सी सी ए अपना कितना एक आधार मान के चले कि हाँ भैया हम चालीस नंबर पे हो जाएगा, पचास नंबर पे हो जाएगा, या फिर कितना नंबर पे होगा, ताकि हम अपना एक टारगेट सेट करके चले कि हमारा सी बी टी में इतना नंबर आएगा, वन बाई थर्ड में इतना होगा, टू बाई थर्ड में इतना होगा, सारा मिला जुला कर हमें इतना नंबर लाना है, तो हमारे लिए सी सी ए कैटेगरी से एक सीट पक्का हो जाएगा। अब बात को समझिए, यहां पे टोटल अगर बात करेंगे तो दो हज़ार उन्नीस के बाद से रेलवे में आपको कोई भर्ती देखने को नहीं मिला, ठीक है। उन्नीस उन्नीस के बाद बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, कितना साल हो गया? तो भैया आपका पांच साल का समय यहां पे हो गया कवर। पांच साल में आपको कोई भी भर्ती देखने को नहीं मिला। अब पांच साल में कितने सी सी ए स्टूडेंट तैयार हुए? लमसम एक एवरेज हम मानते हैं कि कोविड के दौरान यहां पे सी सी ए का भर्ती नहीं आया था, रेलवे से अप्रेंटिस का भर्ती नहीं आया था, फिर भी कुछ डिवीजन में आया था, ठीक है, कुछ डिवीजन में आया, कुछ डिवीजन में नहीं आया। तो मान के चलते हैं कि दो साल आपका सी सी ए का भर्ती यहाँ पे देखने को नहीं मिला, या फिर फिफ्टी परसेंट मान के चलते हैं तो आपका यहाँ पे इक्कीस, बाईस, तेईस, तीन साल इधर और एक चौबीस चल रहा है। इन चार सालों में अगर एक साल में हम तीस हजार भी रेलवे अप्रेंटिस का लेंगे भर्ती, ठीक है, तो चार साल में आपका तीस हजार यहां पे एक साल में लेंगे तो चार साल में आपका कितना हो गया, एक लाख बीस हजार रेलवे अप्रेंटिस छात्र तैयार हो गए। कौन कौन सा देखिए, इक्कीस में, बाईस, तेईस, चौबीस, इन चारों साल को इंक्लूड करके हम बता रहे हैं, ठीक है। उन्नीस में और बीस में छोड़ दीजिए, उनसे पहले वाला जो रेलवे अप्रेंटिस है जिनका दो हज़ार उन्नीस में नहीं हो पाया उनको छोड़ दीजिए, हम सिर्फ चार साल को ही कंसीडर करेंगे तो एक लाख बीस हजार रेलवे अप्रेंटिस कैंडिडेट है। हालांकि इससे ऊपर है, फिर भी हम मान के चलते हैं कि एक लाख बीस हजार रेलवे अप्रेंटिस छात्र है वर्तमान में, ठीक है। अब यहां पे दो हज़ार चौबीस में भर्ती अगर मान के चलते हैं कि आपका चालीस हजार भर्ती आता है, ज्यादा का भी उम्मीद नहीं करना है, कम का भी उम्मीद नहीं करना है, हम मानकर चलते हैं कि हमारा रेलवे ग्रुप डी का जो सीट आता है वो लगभग आपका चालीस हजार के आसपास आपका सीट रिलीज किया जाता है। अब चालीस हजार में बीस परसेंट अपना कोटा निकाल दीजिए, तो अगर हम चालीस हजार के अकॉर्डिंग अगर हम इसका बीस परसेंट कोटा अगर हम निकाल देते हैं, ठीक है, तो कितना हो जाएगा आपका आठ हजार के आसपास आपका टोटल सीट हो जाएगा। अब इस आठ हजार सीट पे टोटल कितने छात्र फॉर्म भरेंगे? एक लाख से ज्यादा रेलवे अप्रेंटिस कैंडिडेट फॉर्म भरेंगे, ठीक है, एक लाख से ज्यादा। दो हज़ार उन्नीस में जो बीस हज़ार सीट फुलफिल नहीं हो पाया था उस टाइम तक उतने रेलवे अप्रेंटिस छात्र जो रेलवे से अप्रेंटिसशिप नहीं किए हुए थे, पर दो हज़ार उन्नीस के बाद रेलवे अप्रेंटिस का क्रेज जो है बहुत तेजी से बढ़ा है, जिसके कारण अब जो रेलवे अप्रेंटिस कैंडिडेट का संख्या है लाखों में यहां पे पहुंच गया है। तो आप सोच लीजिए आठ हज़ार सीट पे टोटल आपका हम मान के चलते हैं कि एक लाख ही सी सी ए वाले कैंडिडेट फाइट करेंगे, तो आप सोच सकते हो कि किस हद तक यहां पे रेलवे अप्रेंटिस का कटअप जा सकता है। और ऐसा नहीं कि सी सी ए छात्र यहां पे पढ़ने वाले नहीं है, आप लोगों को पता है ना कि कटअप कितना जा रहा। कटअप अगर फिटर का लोगे तो अस्सी प्लस, इलेक्ट्रीशियन का लोगे तो पचासी प्लस ही हो रहा है, पचासी से कम वाले का इलेक्ट्रीशियन का तो हो ही नहीं रहा। तो जब सभी पढ़ रहे हैं तो ही में तो ही ना I T I में इतना परसेंटेज आ रहा है, टेंथ में इतना परसेंटेज आ रहा, और एवरेज मिलाकर पचासी नब्बे वालों का सिलेक्शन हो रहा है। तो जिसका भी सिलेक्शन हो रहा है, चाहे हम इक्कीस में बात कर ले, बाईस में बात कर ले, तेईस में बात कर ले, चौबीस में बात कर ले, सभी पढ़ने वाले छात्र हैं। पढ़ने वाले छात्र हैं तो जाहिर सी बात है कि कटअप में उझा आपको इजाफा देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं कि एक नॉर्मल एक नॉर्मल जो आपका रहता है कि जब आप लोग यहाँ पे रेलवे अप्रेंटिस जब पूरा होता है तो आपका एक एग्जाम होता है, और उस एग्जाम में आप देखोगे ना तो मैक्सिमम कैंडिडेट का नब्बे प्लस मार्क्स बनता है। कितना? मैक्सिमम कैंडिडेट का नब्बे प्लस मार्क्स बनता है। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट से हमारी बातचीत होती रहती है जो बोलते हैं कि सर हमारा तो छियानवे है, हमारा सत्तानवे है, हमारा अट्ठानवे है, तो हमें कितना नंबर सी बी टी में लाना होगा। सोच लीजिए, मतलब अगर इसका नब्बे का एक बटा तीन कर देंगे तो आपका यहाँ पे तीस नंबर तो आपका ऐसा ही मिल गया आपको बिना कुछ किए, एक साल का अप्रेंटिस ही तीस नंबर आपको दे दिया। और ये आपको ही नहीं मिला, जितना भी इक्कीस, बाईस, तेईस में छात्र पास किए हैं सबको ये तीस नंबर कॉमन मिला है, चाहे वो अनरिजर्व से हो, एस टी एस सी से हो या फिर ओ बी सी से हो, तीस नंबर सबको यहां पे कॉमन मिला है। तो सब तो वहीं पे रह गए। अब बात आता है कि फिर यहां पे मेरिट कैसे डिसाइड होगा, तो वो देखिए उसके बाद आपका मेन इंपॉर्टेंट फैक्ट रोल करता है one by third plus two by third, ठीक है। ये दोनों जो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो आपका मेरिट में डिसाइड करता है। वन बाई थर्ड तो आप लोग समझ ही गए, जो भी आपका रेलवे अप्रेंटिस का मार्क्स में होगा उसका वन बाई थर्ड निकाल देंगे। मान लीजिए आपका नब्बे परसेंट आया, इसका एक बटा तीन निकाल दीजिए तो आपका तीस नंबर आपका यहाँ पे आ गया, सॉलिड आपको तीस नंबर मिल गया। टू बाई थर्ड क्या होता है, जो भी आप मार्क्स लाते हो, जो भी आप सी बी टी में नंबर लाते हो उसका टू बाई थर्ड हो जाता है। जितना भी नंबर आप लाओगे उसका टू बाई थर्ड हो जाएगा।
तो अट्ठारह में भी वही फॉर्मूला था, उन्नीस में भी यही फॉर्मूला है। अभी देखिए एसोसिएशन और यहाँ पे ए I R F बात मतलब मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के साथ लगातार मीटिंग हो रहा है कि रेलवे अप्रेंटिस का या तो कोटा बढ़ाया जाए और नहीं तो यहाँ पे direct recruitment one time settlement का कुछ प्रावधान किया जाए। हालांकि अभी तक उसके रिगार्डिंग अपडेट नहीं आया है, वेट करिए, अगर उसके रिगार्डिंग अपडेट आएगा तो हम आपको अपडेट प्रोवाइड कर देंगे। पर अभी जो वर्तमान में समय में चल रहा है उसको आपको ध्यान में रखकर चलना है, ठीक है। तो ये वन बाई थर्ड का जो प्रोसीजर था वो आप लोग समझ लीजिए। अब बात करते हैं कि दो हज़ार अठारह उन्नीस में कटअप कितना गया था। तो दो हज़ार अठारह उन्नीस में बात करेंगे तो अनरिजर्व में आपका जो कटअप देखने को मिला था वो आपको लगभग यहां पे ऑलमोस्ट सभी जोन का चालीस के आसपास आपको देखने को मिला। उसके बाद एस सी, एस टी और ओ बी सी का बात करेंगे तो लगभग वही तीस नंबर आपका मिनिमम कट ऑफ आपको देखने को मिला। हालांकि किसी किसी जोन में तीस नहीं पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस भी गया था। और यहाँ पे बात करें अनरिजर्व में तो बयालीस, तैंतालीस भी किसी किसी जोन में गया था। तो आपको हम सीधा बता देते कि ये जो इतना नंबर आपको देखने को मिल रहा, आने वाला भविष्य में इतना लोएस्ट पे कट ऑफ आपका नहीं जाएगा ग्रुप डी में। तो आपका सवाल होगा कितना जाएगा फिर इसमें, कम से कम कम से कम अगर आप नंबर बढ़ाओगे ना तो कम से कम इसमें आप दस नंबर का इजाफा कर दीजिए। मतलब यहां पे आपका अनरिजर्व में पचास और S T S C O B C में आपका चालीस, इतना नंबर आपका मिनिमम कटअप जाएगा ही जाएगा। इससे कम में आप उम्मीद मत रखिएगा, इससे कम में आप उम्मीद ही मत रखिएगा कि आपका सिलेक्शन हो पाएगा। जो बात है क्लियर सुन लीजिए। अगर आप अनरिजर्व से हो तो कम से कम पचास, क्योंकि पिछला बार गया था चालीस, और S C S T O B C से है तो पिछला बार गया था तीस, इसमें दस बढ़ा दीजिए चालीस। इतना कम में से अब आपका सिलेक्शन होना मुमकिन फिर नहीं है, ठीक है। बाकी देखिए अभी क्या अपडेट आता है हम आपको अपडेट करेंगे, परंतु प्रिपरेशन जो है आपको इसी के अकॉर्डिंग आपको अपना करके रखना है कि हाँ भैया देखिए पचास में से तो आपको तीस नंबर आपको मिल ही जा रहा है। आपका जो रेलवे अप्रेंटिस का मार्कशीट है वो तो आपको तीस नंबर ऐसे ही दे दे रहा है। अगर आपका नब्बे परसेंट है तो वन बाई थर्ड करेंगे तो तीस नंबर आपको मिल ही जा रहा। और आप अनरिजर्व से हैं तो आपको पचास पे कटअप बनेगा, S T S C O B C से हैं तो आपको चालीस पे कटअप बनेगा। तो ये प्रिपरेशन आपको करके चलना है। तीस नंबर आपको मिल रहा है, बस तीस नंबर और आप ऐसा पढ़िए कि तीस नंबर आपका सी बी टी में भी आराम से हो जाए, टू बाई थर्ड करने के बाद तीस नंबर, ठीक है। बाकी इससे रिलेटेड आपके मन में जो भी सवाल होगा, जो भी डाउट होगा, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। और बहुत जल्द चैनल पे एक और सेपरेट वीडियो आपको देखने को मिलेगा कि रेलवे अप्रेंटिस करते हुए आप ग्रुप डी का तैयारी कैसे करें, ग्रुप डी का प्रिपरेशन कैसे करें। बहुत जल्द इसके ऊपर भी हम आपको डेडिकेटेड वीडियो प्रोवाइड करने वाले हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर से मिलेंगे आपसे नई भर्ती नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।